नमस्कार, कैसे हैं आप लोग? आज मैं आप सबके सम्मुख एक महत्वपूर्ण विषय पर बातचीत करने आया हूँ, लेकिन मैं चाहता हूँ कि बातचीत से पहले मैं अपना पूर्व परिचय आप लोगों को दे दूँ। मेरा नाम सुशील कुमार तिवारी है और मैं वर्तमान समय में राजकीय महिला स्नातकोत्तर महाविद्यालय देवरिया में असिस्टेंट प्रोफेसर हिंदी के पद पर कार्यरत हूँ। इससे पहले मैंने केंद्रीय विद्यालय में TGT Hindi, PGT Hindi, नौ navoday vidyalaya में पीजीटी हिंदी, दिल्ली गवर्नमेंट में प्रवक्ता हिंदी के रूप में भी सेवाएँ अपनी दी हैं और वर्तमान में उत्तर प्रदेश उच्च शिक्षा सेवा आयोग के अधीन राजकीय महिला स्नातकोत्तर महाविद्यालय में अपनी सेवाएँ दे रहा हूँ। तो अभी KVS का आंसर की आई है, कुछ लोगों को ये लग गया होगा कि अब उनका अंतिम जो परिणाम आने वाला उसमें उनका पर, परीक्षा पास कर देंगे और इंटरव्यू के लिए उनकी बारी आएगी। तो एक महत्वपूर्ण सवाल है कि हम इंटरव्यू के लिए कैसे तैयार हों। तो इंटरव्यू के बारे में बताना चाहूँगा कि KVS का इंटरव्यू कोई इतना टफ इंटरव्यू नहीं है। अगर सरल शब्दों में कहूँ तो मैंने अब तक लगभग पाँच छः इंटरव्यू दिए हैं नवोदय, KVS के मिलाकर, साथ ही उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग में, जिनमें मेरा अनुभव ठीक ठाक रहा है। कोई बहुत मुश्किल सिचुएशन या बहुत मुश्किल स्थिति नहीं आई। इंटरव्यू का नाम आते ही हमारे दिमाग में कई सारे सवाल आते हैं। पहला सवाल ये है कि क्या पहने, कैसे इंटरव्यू रूम में जाएं, इंटरव्यू में जाने से पहले क्या-क्या तैयारियां करें। तो अगर मुझसे पूछा जाए तो मैंने सहज रूप से एक तो अपना बायोडाटा चार प्रतियों में तैयार कर लिया था, उसमें वही बातें अपने बारे में बताई थी जो कि सही थी और जो टीच शिक्षण के प्रति अपनी अभिरुचि थी तो वो मैंने सकारात्मक बताई थी कि नहीं, आ, मैं शिक्षण पेशे में आना चाहता हूँ और यही मेरे लिए सबसे अच्छी जगह है जहाँ मैं अपनी स्किल्स का प्रदर्शन सबसे अच्छे तरीके से कर सकता हूँ। इंटरव्यू में अगर वेशभूषा की बात की जाए तो आप फॉर्मल पैंट शर्ट, जूते या अगर महिला हैं तो आप कोशिश करें साड़ी, साड़ी में अगर आप कंफर्टेबल नहीं हैं तो सूट सलवार जो कि एक सौम्य वेशभूषा हो पहनकर आप जा सकते हैं। जब आपकी बारी आए, आपको अंदर बुलाया जाए तो जो वहाँ चपरासी लगा होगा वो आपका नाम पुकारेगा। आप अंदर जाएं तो सामान्यतः एक बार पूछ लें, वो लोग जब आप उनके निकट जाएं तो अभिवादन कर लें, वो खुद ही आपसे कहेंगे कि आप कुर्सी पर बैठ जाएं।
अगर वो आपसे नहीं कहते हैं तो थोड़ा सा आप इंतज़ार कर लीजिए और उसके बाद वो खुद ही कह देंगे, या आप उनसे पूछ सकते हैं, लेकिन ऐसी ज़रूरत पड़ती नहीं है, वो खुद ही पहुँचते ही कह देते हैं कि आप सीट पे बैठ जाइए। इसके बाद आपका बायोडाटा उनके पास होता है, वो आपसे कहते हैं कि आप अपने बारे में कुछ बताइए। लगभग लगभग हर इंटरव्यू में जहाँ तक मेरा अनुभव है, पहला सवाल यही रहा है कि जो पूछा गया कि आप अपने बारे में बताइए। अपने बारे में बताने का मतलब ये बता सकते हैं कि आपका नाम क्या है, आपका जन्म कहाँ हुआ है या आप कहाँ के रहने वाले हैं, आपकी high school, intermediate, graduation, post graduation तथा बीएड कहाँ और किस विश्वविद्यालय से हुआ है। लगभग लगभग इतना बताते ही कोई न कोई प्रश्न वो पूछना शुरू कर देते हैं। अगर फिर भी वो नहीं आपसे पूछ रहे हैं, आपको और मौका दे रहे हैं, तो आप ये भी बता सकते हैं कि आपकी पीजी में क्या मुख्य विषय रहे हैं, उसमें क्या कौन से कवि, कौन से लेखक इत्यादि आपको पसंद रहे हैं, या इसके बाद भी आप अपनी अचीवमेंट्स के बारे में बता सकते हैं। लेकिन जहाँ तक मेरा अनुभव है, मुझे किसी भी इंटरव्यू में क्वालिफिकेशन से आगे बताने का अवसर मिला नहीं। जैसे मैं अपने पीजी के बारे में बताता था, इलाहाबाद विश्वविद्यालय से मैंने पढ़ाई की है उस बारे में बताता था, वैसे ही कुछ ना कुछ प्रश्न वो पूछना शुरू कर देते थे। अगली चीज़ ये है कि जब वो सवाल पूछते हैं तो सवाल कोई बहुत बड़ी सवाल नहीं आते। हाँ, आपका दिन अच्छा नहीं है तो एक आध कठिन सवालों का सामना आपको करना पड़ सकता है, लेकिन जहाँ तक मेरा अनुभव है सवाल बहुत कठिन नहीं होते। वही सवाल होते हैं जिन्हें आपको आपने पढ़ रखा है। अगर साहित्य, हिंदी साहित्य के विद्यार्थी हैं तो छायावाद, भक्तिकाल, ये बड़े महत्वपूर्ण विषय है। इसके अलावा जिन कवियों को आपने बार बार पढ़ा है, उदाहरण के लिए मैथिली शरण गुप्त, अयोध्या सिंह उपाध्याय, हरिऔध, या और लेटेस्ट चले जाएं तो मुक्तिबोध, त्रिलोचन, केदारनाथ अग्रवाल, केदारनाथ सिंह, थोड़ा बहुत उपन्यास साहित्य, कहानी साहित्य, और इन्हीं सब के बारे में सवाल पूछा जाता है। साथ ही साथ साहित्य के इतिहास की प्रमुख प्रवृत्तियां क्या हैं, किस काल का नामकरण क्या हुआ है, या अगर आप अपने विषय में बताते हैं कि मुझे कहानी पढ़ना पसंद है तो किसी लेटेस्ट पढ़ी गई कहानी के बारे में आपसे पूछा जा सकता है। सवाल जो भी पूछे जाएं आप सहज भाव से उत्तर दें। आपसे एक या दो प्रश्न, अगर मान लीजिए आपका इंटरव्यू में 10-12 सवाल आपसे पूछे गए, 15-20 मिनट का इंटरव्यू रहा, तो एक या दो सवाल KVS के बारे में पूछे जा सकते हैं। उदाहरण के लिए जब मैंने 2016 में पहला इंटरव्यू दिया था तो मुझसे पूछा गया कि आपके ज़िले में क्या केंद्रीय विद्यालय संगठन का कोई विद्यालय है, तो उस समय मुझे जानकारी नहीं थी, तो मैंने कहा सर मुझे जानकारी नहीं है। यानी कि सवाल का उत्तर देते समय आप घबराए नहीं, आप ये कभी ना सोचें कि अगर आपको सवाल का उत्तर नहीं आ रहा है तो आपका इंटरव्यू में चयन नहीं होगा। ऐसा होता है कि एक दो सवाल के उत्तर आपको ना आए, लेकिन जिनके उत्तर आ रहे हैं आप आसानी से दें, धैर्यपूर्वक दें, और अगर नहीं आ रहे हैं तो आप अपने झल्लाएं ना, सर ना पीटें, बड़े सहज भाव से अपने उत्तर दें। सहज भाव, विनम्रता और आपका आत्मविश्वास, यही तीन चीज़ें ऐसी हैं जो इंटरव्यू में आपको अच्छे से अच्छा नंबर दिला सकती है। अब बात करते हैं इंटरव्यू का एक बहुत ही महत्वपूर्ण अंग है, वो है टीचिंग। आप अगर पीजीटी के लिए जा रहे हैं तो नौवीं से बारहवीं तक की जो पुस्तकें हैं हिंदी की, उनको देख लें, या जिस भी विषय में आप जा रहे हैं तो उसकी कुछ चीज़ों को देख लें। अक्सर वहाँ ऐसा होता है कि आपको कोई एक पुस्तक वो रखे रहते हैं, उसी का कोई अंश दे देते हैं कि आप इसको पढ़ाकर हमें समझाइए। जब आपको पढ़ाने के लिए दिया जाए तो पहला काम यह है कि आपको वहाँ मार्कर मिल, मिलेगा, पुस्तक मिलेगी, तो आप पुस्तक को सही ढंग से पकड़ें। ब्लैक, जो आपके पास वाइट बोर्ड या ब्लैक बोर्ड होगा उस पे कक्षा, विषय, कालांश, अवधि इत्यादि का शीर्षक स्पष्ट उल्लेख कर दें और उसके बाद आप पढ़ाना शुरू करें। पढ़ाने के क्रम में आप इस बात का ध्यान रखें कि जो चीज़ें आप पढ़ा रहे हैं उसमें अतिरंजित बातें ना कहें। ज़्यादातर कोशिश करें कि जो प्रासंगिक बातें हैं वो रखें, बहुत विवादित बातें ना रखें, तथा आप जिसे कहते हैं रिजिड होना, किसी भी चीज़ को लेकर रिजिड ना बने। तो जो आपका सहज व्यवहार होगा वही वास्तव में इंटरव्यू में सफलता की कुंजी है। KVS इंटरव्यू के बारे में एक चीज़ और महत्वपूर्ण है कि इसके लिखित परीक्षा का जो अंक है और जो इंटरव्यू का अंक है उसमें इंटरव्यू का एक बड़ा योगदान है। सत्तर फीसदी अंक आपको अगर लिखित परीक्षा से मिलते हैं तो तीस फीसदी अंक आपको इंटरव्यू के द्वारा मिलते हैं। इंटरव्यू कोई बहुत मुश्किल चीज़ नहीं है KVS की, ये मैं बार बार दोहराता हूँ क्योंकि मैंने एक किस्सा अपने जीवन से जुड़ा बताता हूँ। जब मुझे मेरा पहली बार चयन हुआ, मैंने M A just pass out किया था, JRF था और महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हिंदी विश्वविद्यालय वर्धा में एम फिल का छात्र था। तो मेरे पास ना तो कोचिंग की सुविधा थी और जब चयनित तो हो गया, लिखित परीक्षा में पास हो गया, तो मैं इलाहाबाद आया लगभग लगभग इंटरव्यू के एक सप्ताह पहले। तो कुछ लोग इंटरव्यू के लिए बाकायदा क्लासेस चला रहे थे, तो मैं भी बड़ा इच्छुक हुआ कि मैं इंटरव्यू की क्लास अटेंड कर लूँ, क्योंकि मैंने इससे पहले कभी कोई इंटरव्यू वाइवा आप छोड़ दीजिए, जैसे पीएचडी के एंट्रेंस के, तो मैंने नहीं दिया था। तो मैं वहाँ पे गया, कोचिंग संचालक महोदय ने कहा कि अब इतना समय नहीं है, हम आपको अपने बैच में शामिल नहीं कर सकते क्योंकि आप सफल होंगे इस पर हमें कोई उम्मीद नहीं है। मैं बड़ा निराश हुआ कि कोचिंग इतनी अच्छी कोचिंग है, इसके इतने अच्छे संचालक है और इन्होंने मुझे ना कह दिया। तो मैंने कहा कोई बात नहीं, अगर ज्ञान है तो मेरे मुँह से निकलेगा ज़रूर। हो सकता है बिहेवियरल चेंजेस, जैसा बिहेवियर वहाँ प्रकट करना है मैं वैसा व्यक्त ना कर पाऊँ। तो मैंने आसानी से क्या किया कि सामान्य वेशभूषा ली और अपने मित्रों के साथ बैठकर थोड़ी बहुत चर्चा की, उन्हीं के बीच में एक मॉक इंटरव्यू किया और उसके बाद मैं बड़ी खुशी खुशी इंटरव्यू देने गया। आपको आश्चर्य होगा कि जिन विद्यार्थियों को उन्होंने इंटरव्यू के लिए पढ़ाया था, मैंने उनसे ज़्यादा बेहतर प्रदर्शन किया और टीजीटी के 2016 में हिंदी विषय में 60 में से उनसठ नंबर मुझे प्राप्त हुए और एक तरीके से मैं पूरे जो राष्ट्रीय स्तर पे हिंदी विषय से टीजीटी में टॉपर रहा। तो कहने का मतलब ये है कि आप इंटरव्यू के लिए अगर आपके अंदर बहुत ज़्यादा भय है तो आप इतना ना घबराइए। आपको अगर कोई कोचिंग मिल रही है, नहीं मिली, कोचिंग बहुत ज़रूरी भी चीज़ भी नहीं है। महत्वपूर्ण चीज़ ये है कि आप अपने विषय का एक समझदारीपूर्ण ज्ञान रखिए। बहुत बार ऐसा होता है जब आप इंटरव्यू दे रहे होते हैं तो किसी विषय पर आपकी राय अलग है, आपके इंटरव्यूअर की राय अलग है। तो ऐसे में अगर इंटरव्यूअर आपको इंटरप्ट करता है, रोकता है, तो आप उससे उलझे नहीं, बल्कि सहज भाव से कहें कि हाँ, हमारा अध्ययन ऐसा है, आप जो कह रहे हैं हो सकता है ऐसा हो, लेकिन मैंने ऐसा पढ़ा नहीं है। इसमें क्या होगी कि आपकी सहजता भी दिख जाएगी, इंटरव्यूअर की बात भी रह जाएगी। इसके साथ ही साथ अगर आप और भी किसी विषय पर सवाल पूछा गया, आपको नहीं आ रहा है, तो आप जबरदस्ती किसी को उल्लू बनाने की कोशिश बिल्कुल ना करें। आप सहज भाव से स्वीकार कर लें कि इस प्रश्न का सवाल जवाब हमें नहीं आ रहा है। हाँ, ये ध्यान रखें कि तीन चार सवाल लगातार आप ना ना कहें, लेकिन हमें लगता है कि तीन चार सवालों में से एक दो का जवाब तो आपको आ ही रहा होगा। हर इंटरव्यूअर के साथ सबसे बड़ी, जो इंटरव्यू देने वाला व्यक्ति है उसके साथ सबसे बड़ी समस्या ये है कि वो थोड़ा दबाव में होता है। जितनी चीज़ें पढ़ी वो भी भूल जाते हैं। अब जब आप भूल गए तब जाहिर सी बात है कि तनाव आना आप पे लाजमी है। लेकिन जब आप अपने सहज स्वभाव को बनाए रखते हैं, जितना आप सोच सकते हैं उसके हिसाब से जवाब दें, और अगर इंटरव्यूअर कोई कड़ी प्रतिक्रिया भी देता है तो नम्र भाव से उसे स्वीकार करें और अपने चेहरे को बहुत परेशान ना करें, तो जाहिर सी बात है कि आप इंटरव्यू में सफल होंगे। मेरा अपना अपना अब तक का जो अनुभव है, मैंने अब तक कुल छः इंटरव्यू फेस किए और छः इंटरव्यू में से एक इंटरव्यू छोड़ के पांच इंटरव्यू मैंने क्वालिफाई किया है और हर इंटरव्यू में ठीक ठाक नंबर मिले हैं, जबकि मैंने कहीं से भी किसी भी प्रकार से इंटरव्यू की कोई तैयारी नहीं की। बस हमारे दोस्त थे, जिसमें एक आपके BHASHMI ACADEMY के संचालक भानु प्रताप सर हैं, एक प्रवीण अवस्थी जी थे, नेहा सिंह थी, ऐसे ही और एक दो मित्र थे जिनके सहयोग से हम खुद ही मॉक इंटरव्यू क्रिएट कर लेते थे। और बहुत बार ऐसा भी हुआ जब पहली सेवा में आ गया उसके बाद हम लोग साथ नहीं थे, तो बाकी इंटरव्यू मैंने खुद ही अपने पढ़ा और खुद से दिया। बस इतना ध्यान रखा कि नहीं, मुझे ना तो इंटरव्यू में रिजिड होना है, ना बहुत तनाव में दिखना है और ना ज़बरदस्ती ज्ञान बघारने की कोशिश करना है, बल्कि जो मेरा सत्य है, जितना मैं सही सही जानता हूँ, सहज भाव से उसको कहूँ। इंटरव्यू देते समय एक बड़ी चुनौती और आती है, जब किसी सवाल का जवाब नहीं है तो हम माथा ऐसे हाथ मलना, माथे पे पसीना आने लगना या माथा घिसने लगना, ऐसा हमें नहीं करना है, बल्कि सहज भाव से स्वीकार करना है कि सॉरी सर नहीं आ रहा है, तो वो अगला सवाल पूछ लेंगे। तो ये थी कुछ महत्वपूर्ण बातें। फिर मैं आपसे दोहराना चाहूँगा कि इंटरव्यू कोई बहुत बड़ी चीज़ नहीं है। इंटरव्यूअर खुद ही जब आप प्रवेश करते हैं तो आपसे सहज सामान्य ढंग से बातचीत शुरू करते हैं ताकि आप दबाव में ना रहें और आप दबाव मुक्त होकर, तनाव मुक्त होकर इंटरव्यू दें। अगर आपके क्वेश्चन छूट भी गए हैं, आप सबके उत्तर नहीं दे पाए हैं, तो भी आप सफल होंगे, लेकिन आपके अंदर ये विश्वास हो। और जब आप तनाव मुक्त होंगे तो जो बातें आप कहेंगे वो प्रभावी होंगी। बस इन्हीं बात, यही बातें आपसे करनी थी। इन्हीं बातों के साथ बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको लगता है कि आपको और इंटरव्यू से संबंधित कोई बातें जाननी है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। मैं को, कोशिश करूंगा कि आप सबको जवाब दूं। बाकी आप मेरे व्यक्तित्व को देख ही रहे हैं, मैं कोई इतना बहुत प्रभावशाली व्यक्तित्व का आदमी आपको नहीं दिख रहा हूं, लेकिन लगभग लगभग हर इंटरव्यू मैंने पास किया है। इसका मतलब है अगर मैं हो सकता हूं तो आप भी इंटरव्यू को पास आसानी से कर सकते हैं। धन्यवाद।